एक लड़का क्लास में लड़की को रोज चुपके चुपके देखा करता था। एक दिन लड़का बोला, I love you. लड़की, अगर मैं भी I love you बोलूं तो तुमको कैसा लगेगा? लड़का, जान मैं तो खुशी से मर ही जाऊंगा। लड़की बड़ी चालाक निकली, तिरछी नजर घुमा के बोली, जा नहीं बोलती, जी ले अपनी जिंदगी। हस्बैंड गुस्से में, क्या तुमने मुझे कुत्ता कहा? पत्नी चुप। क्या तुमने मुझे कुत्ता कहा? पत्नी फिर चुप। क्या तुमने मुझे कुत्ता कहा?
有人，
पत्नी, नहीं कहा, प्लीज अब भौंकना बंद करो जी। शराबी, बचपन में मम्मी कहती थी कि जब कोई उल्टे हाथ से खाना खाता है तो वो खाना शैतान के पेट में चला जाता है, इसलिए मैं उल्टे हाथ से दारू पीता हूँ ताकि शैतान का फेफड़ा खराब हो जाए। ससुर, मेरी बेटी का ख्याल रखना, इसकी आंखों में आंसू ना आने पाए। दामाद, ठीक है, प्याज मैं काट दूंगा पर बर्तन इसे ही धोने होंगे। दोस्तों, कांटों भरे रास्ते पे कौन आपका साथ देगा? पति, पत्नी, भाई बहन, प्रेमी, दोस्त? जी नहीं, याद रखना, सिर्फ आपकी चप्पल साथ देगी।
有人。
हर बार इमोशनल होने की जरूरत नहीं, कभी प्रैक्टिकली भी सोचा करो। संता इंटरव्यू देने जाता है। इंटरव्यूअर, आपको कितने सालों का अनुभव है? संता, सर जी माफ करना, कभी सालों पर ट्राई नहीं किया, लेकिन 3 सालियों का अनुभव जरूर है। पति, छी, ये कैसा दूध है, बड़ा अजीब सा टेस्ट है। बीवी, वो केसर खत्म हो गया था जी, तो मैंने आपकी जेब से विमल पान मसाला डाल दिया, क्योंकि इसके दाने दाने में है केसर का दम। दुनियादारी का फर्क तब समझ में आया जब एक कुंवारे के दरवाजे पर लिखा देखा स्वीट होम और शादीशुदा के दरवाजे पर ओम शांति ओम। छगन, मैं यहाँ नहीं रहूंगा, इतना छोटा सा कमरा, ना तो कोई खिड़की है और ना बाथरूम, मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए। वेटर, लेकिन सर ये तो। नहीं नहीं, मुझे पैसे वापस दे दो। वेटर, अबे गवार, ऊपर रूम में तो चल, ये तो लिफ्ट है।